बताएगी यह जनता है आपसे जानेंगे क्या इस्तिती तो वास्तों बहुत बहतर है जबसे यहाँ 2014 से सब्से हरी इस बिविदी साल सब्दिए और तब से बहुत सारे विगास के आयाम हुए बदली है तस्बीर बदली है यहाँ के लोगों की तक्दीर बदली है लेकिन आपके साथ कुछ बैठे लोग कह रहे हैं कि याँ ट्रक नहीं है जन निकासी की समस्या है लेकिन ऐसा कुछ है अब आम जनता से पूछेंगे तो जनता बताएगी मोदी जी का विकास वास्तु के दिख रहा है, पुरा भारत देख रहा है, हम लोग बस्ती में रहके देख रहा है, विकास वास्तु मो रहा है, अभी देखे अभी एक नया प्रोजेक्ट आया है, जो है सांसर जी का, ये पूरा रिंग रोड बनने जा रहा है, अटोटोरियम सड़के तमाम नहीं बनी हैं किसी भी अभी किसी भी एरियन में का लिए सड़के आपको कहें ऐसी नहीं मिलेगी सब अच्छे बहुत बेधरी सांदार है युवा है आप बस्ती के युवा तस्वीर कैसे बहुत बढ़िया है जितनी तारीफ कीजा उतनी कम है और मानिय सांसर अधर जिके नित्रूत में जितना काम हो रहा है जितनी रोडे बन रही है हर गली-गली में रोडे गली-गली में नालिया इतनी विकास हो रही है कि सरवज़निक तौर पर बताता हुआ नज़ा आ रहा है कि जो बस्ती जिला है यहां पर जलनिकासी अभी भी पूर्ण रूपसे दूर नहीं हो सकी है ऐसे स्थिति में अपने संसस से उम्मीद्जदा है जनता कि संसस उनकी समस्याओं का निदान ज़रूर करेंगे बस्ती जिले के युवा हमारे साथ मोजूद हैं आप लोग युवा हैं वोटर हैं विकास की स्थिति क्या है विकास की स्थिति बहुत अच्छा है वो थोड़ा गाउं में थोड़ा करने जरूरत है बहुत अच्छा है गाउं में स्थिति क्या है जलनेकासी की समस्या है या ज बिदान हुआ कहीं हुआ है कहीं हो रहा है भी प्रयास में भी लगे हुए हैं और हो भी रहा है काम बहुत हुआ है मानिय सांसत जी दारा एक वो दिन द्याल पुस्ट काले बनाया गया जो सिच्छा के प्रती इवाओ के वहां पढ़ने के लिए ब्युश्ता की गई है इंस्ट्रा टक्चर की बात की जाए चाहें युवाओं की वविस्ट की बात की जाए चाहें बेरोजगारी की बात की जाए मानिय सांसत जी जिसा कार्याज तक के इतिहास में ना कोई किया है ना कोई आगे करेगा जब से 2016 के चुनाओं के बात से मानिय सांसत जी जिस तरह बस्ती के लिए प्रयास किया, युवाओं के लिए प्रयास किया, उस तरह आज तक कोई नहीं किया, और इतने ही नहीं स्टेशन का काया कल्ब की बात की जाए, या पुस्त काले की बात की जाए, या बस्ती में रोडों की जालों की बात की जाए, या गरीबों की सहायता की बा कर लेते हैं कुछ हुआ है जो अपना विचार भी रखने के लिए यहां पर है बस्ती में विकास कितना बस्ती मिकास की कुछ स्रीमा नहीं है काफी ज़्यादा विकास है आप देख सकते हैं पिछले जिस्ति पहले जीति शांसते या फिर पिछले में जो भी आपके सरकार चली सथि उसके साथ सब क्या नहीं भस्ती मिकास करना विकास saansat जी से जनता कितनी खुश है या फिर निराश होती है ये तो आपने सुनी लिया, लेकिन हम यहीं नहीं रुके सब्सक्राइब कर हम पहुँच गए cornice. सांसाज जी के प्रतिनिधी के पास और उनसे जाने की कोशिश की कि आखिर सांसाज जी की तरफ से क्या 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 कदम उठाए गए हैं जैसे बस्ती एक मंडल मुख्याले है और बहुत पूराना जिला है 2014 में मानिय सांसाज जी को यहां का प्रतिनिधी बस्ती की जनता ने मोदी जी के निर्टित में चुना बस्ती अपने आप में बड़ा जिला होने के बाद भी हर मामलों में सिच्छा के छेतर में स्वास्त के छेतर में हर मामलों में बहुत पिषडा था सांसद जी एक सामाने परिवार से उठके एक सामाने कारकरता हो निगनाते जब आये तो यहां की जनता और पार्टी के कारकरताओं को लगा कि एक ऐसा ब्यक्त हम लोग के बीच में आया है जो मूल भूत समस्या जनता की क्या है क्या उनको जरूरत है उस चीज को जाता है कोई बड़ा परिवार नहीं है राजनेतिक परिवार नहीं है उस चीज से उठके वो सांसद बने तो उनको मूल भूत समस्या जो थी उसके बारे में उन्होंने काम किया और आज बस्ती में आप देखिए ग्रामेड छेतर में सड़कों का जाल देखिए चाहे मेडिकल कालेज ब बस्ती का रेलवे इतना दूर उसकी दूर दरसा थी आज बस्ती रेलवे जाईए एसकलेटर की वेऊस था आप लिफ्ट की वेऊस था उसका अधुनित करण कुछ जिले उत्तर प्रदेश के और प्रदेश के कुछ जिलों का चैन मोदी जी के निर्तुत में रेल मंत्री जी के निर्तुत में हुआ बस्ती का भी आधनी करण का हुआ है जो रेलेवे ओवर ब्रिज मुंडरमा ओवर ब्रिज देख लीजी बनके तयार है और ये बस्ती रेलवे स्टेशन जो जिगला के पा बात सोचिए उत्तर प्रदेश के 12-15 जिलों में गैस पाइपलाइन का है बस्ती में काम 80% काम पूरा हो जाया कनेक्शन देना सुरू हो गया हम लोग के सौभाग की बात है कि सांसर जी के निर्थोत में बस्ती निरंतर विकास के पत्वे अगरसर बस्ती के सांसर हरिश दिवेदी ने 2014 में यहां के सांसर पद की शपतली और तब से यहां की जनिता को लगा कि अब बस्ती की तस्वीर और तकदीर बदल जाएगी अब सांसर जी से यहां की जनिता कितनी संतोष्ट है यह यहां की जनिता खुद बया कर रही है बस्ती जिले की जनता से हमने सांसत का रिपोर्ट का डिलिया जनता की माने तो बस्ती में उस्तकाले खुले हैं इसके साथ ही सडकों का विकास भी हुआ है लेकिन आज भी बस्ती में सडकें कहीं न कहीं खराब हैं और इसके साथ ही किनारे पर जलनिकासी की भी समस्या है जनता उम्मीद में है कि सांसत इन समस्याओं का भी आगे निदान जरूर करेंगे लेकिन अगर बात करें तो वस्ती पिछले शाशन के मुकाबले इस बार के सांसत से संतुष्ट नजार आ रहा है कैमरामेन राम बालक के साथ नितिश कुमार पांडी सी मेडिया बस्ती